दोस्तों नमस्कार जैसरी किष्णा जैसरी राधे दोस्तों आज हम बात करेंगे एक मार्च से लेकर के पंद्रा मार्च तक की नो कॉंटेक्ट सिचुएशन करंट स्फीलिंग आपके एक्स पार्टनर की यानि कि आपके पार्टनर के साथ में अगर आप नो कॉंटेक्ट में हैं तो उनकी यानि कि आपके पार्टनर की बरतमान की भावनाई क्या है वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं उनके विचार आपके लिए क्या बदल रहे हैं एक से पंद्रा मार्च हम जानेंगे कि आपके पार्टनर आपके एक्स पार्टनर आपके लिए क्या सोच रहे हैं उनकी करेंट स्वीलिंग ये वीडियो थोड़ी सी लेट हो गई है ये special love reading होती है और आप सबको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आती है क्योंकि जब आप no contact में होते हैं तब आपको केवल और केवल जोतिस astrology ही बता सकती है कि आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोच रहे हैं क्या negative सोच रहे हैं क्या उनके आने की उमीद है भी या नहीं क्या आपको बेट करना चाहिए क्या उनके लिए रुखना चाहिए या move on कर जाना चाहिए ये बहुत सारे सवाल आपके मन में होते हैं और इनी सवालों के जवाब आपको ये reading देने की कोसिस करती है आईए आपको बताएंगे कि आपके बरतमान में एक्स पार्टनर जो है बरतमान की भावनाएं क्या है बरतमान में क्या सोच रहे हैं एक मार्च से पंद्रा मार्च सबसे पहले वो नए दर्सक जो हमारी वीडियो को पहली बार देखने आए है उनकी जानकारी के लिए बता दें हमारी ये special love reading केवल महीने में दो बार मिलती है पंद्रा पंद्रा दिन की और day wise आपको हम बताते हैं कि आपको day wise आपको बताते हैं कि आपके partner आपके लिए क्या सोच रहे है एक्स partner no contact में या फिर वो अलग एक और वीडियो आती है current feeling की उसमें आपको उन लोगों को देखना होता है जो बरतमान में contact में हैं लेकिन जहाँ no contact सब्द लग गया वहाँ पर आपको अगर आप no contact में है यानि किसी भी तरीके से आपकी बातचीत नहीं हो पा रही है तब आपको ये वीडियो देखनी चाहिए दूसरी बात ये आपके partner की रासी के नुसार है आपके partner का moon sign चंद रासी के नुसार है अगर आपको उनका चंद रासी यानि moon sign पता नहीं है तब आप इसे नाम रासी के नुसार भी देखवा सुन सकते हैं लेकिन इसे sun sign के नुसार नहीं देखना है क्योंकि न तो ये tarot card है और ना ही ये best on astrology है ये बैदिक astrology के आधार पर हम reading बनाते हैं और ग्रहों की इस्तिदियां देखते हुए ये reading आपके लिए प्रस्तुत करते हैं तो आईए जानते हैं कि आपके partner यानि कि आपके ex partner no contact में होकर के आपके लिए क्या feel कर रहे हैं क्या सूच रहे हैं सबसे पहले बात करेंगे रासियों के क्रम में सबसे पहली रासी मेश रासी का अगर आपका partner था तो आपके बारे में वो क्या feel कर रहा है क्या सूच रहा है सबसे ज़्यादा बरतमान में जो मेश रासी के partner आपके थे जो भी मेश रासी का partner होगा वो निस्चत रूप से बरतमान में बहुत जादा परेसान होगा बहुत जादा उसे चुड़चुड़ापन तनाव वाली इस्तिती कहीं न कहीं उसकी बन रही है उसे कहीं न कहीं आपकी याद भी आ रही है लेकिन उसे प्रॉब्लम यह है वो आपको इतना बुरी तरीके से छोड़ कर गया है या उस तरीके से उसने बेवहार किया है कि वो आपके पास बापस आये तो किस मुझ से आये यह सोचने पर मजबूर है यहाँ पर इस्तिती यह भी है कि बरतमान में वो आपके बहुत सारी पॉजटिव बाते सोच रहा है बहुत ज़्यादा आपके बारे में अच्छा सोच रहा है हाला कि खुद बहुत परेसान है लेकिन परेसान क्यों है क्योंकि जिसकी बज़े से आपको छोड़ा था आना चाहते हैं लेकिन वो आपके अगर खुद से वापस आएंगे तो अपना एगो किसी दिखाएंगे ये भी है दूसरी बात गलती इतनी बड़ी की है तो आप उसे माप भले ही कर दें लेकिन वो कहीं न कहीं अपनी नजरों में अपने आपको बहुत ज़्यादा गिरा हुआ समझेगा तो इसलिए इस्तिती ऐसी बनी हुई है कि आपके पास बापस नहीं आना चाहते हैं नहीं आप आएंगे आना तो चाहते हैं लेकिन नहीं आप आएंगे अगर आप खुद से प्रयास करते हैं, खुद से बात करते हैं और आपकी मिमान लीजे मेस रासी है और आप ऐसा करते हैं, तो बहुत best है क्योंकि दोनों तरफ से प्रयास बराबर होगा तो सफलता की इस्तिती बन जाएगी लेकिन यहाँ पर इस्तिती यह है कि उनकी तरफ से प्रयास जो है वो नहीं करेंगे, आपको खुद ही प्रयास करना पड़ेगा एक यहाँ पर इस्तिती 8 मार्च से 15 मार्च के बीच में ये भी बनेगी कि आपका जो एक्स पार्टनर है वो कुछ तो आपको गुसे में ऐसा बोलेगा जिससे आप तिल मिला करके और जगड़े कर ले और गलत फैमिया बन जाए आपके वीच में ऐसा कुछ बोल सकता है ऐसा कुछ बोल सकता है कि आप बहुत ज़्यादा उस चीज को लेकर सोचने पर मजबूर हो जाए और आप जगड़े करने के लिए मज़ूर हो जाए और वो जगड़ा भी इसलिए करना चाहेगा क्योंकि उसे कम से कम बातचीत करने का एक बहाना तो मिल जाएगा तो यह स्तिती है अब बात कर लेते हैं ब्रशव रासी का अगर आपका पार्टनर था तो आपके बारे में क्या सोचता है ब्रशव रासी का अगर आपका पार्टनर था तो आपके लिए बहुत ही ज़ादा उसके मन में चिड़चिड़ापन नेगेटिविटी आ चुकी है वो आपको इस तरीके से सोच रहा है आपके बारे में कि बहुत ज़ादा आपके बारे में नेगेटिव कि आप पैसे के लिए या किसी फाइदे के लिए उसके साथ में थे इस तरीके के विचार उसके मन में आ गए दूसरी बात है आपने बरतमान में कुछ ऐसी बाते बोल दी हो जिस बज़े से वो यह सोचने पर मजबूर हो गया हो कि यह व्यक्ति हमें धोका दे सकता है चीट कर सकता है इस तरीके के ख्याल उनके मन में आने लगे है और इसी बज़े से वो यह सोच रहे है कोई व्यक्ति मुझे धोका दे इससे पहले मैं ही उसे छोड़ दू कोई मुझे छोड़े उससे पहले मैं ही उसे छोड़ दू ये कहीं न कि उनके मन में ख्याल चल रहे है ब्रशवरासी की एक प्रॉब्लम ये है कि वो no contact में इसलिए भी गए है कि उन्हें जब तक आप बहुत care करें बहुत प्यार दें वो सब कुछ ठीक है लेकिन एक छोटी सी गलती सबसे बड़ी ब्रशवरासी की ये मुझे एक तरह से प्रॉब्लम नजर आती है कि वो एक आपने सो अच्छाई कर दी लेकिन एक बुराई आपने अगर कर दी तो वो एक बुराई को लेकर के ही आपको ब्लॉक कर दे आपकी लाइफ से चला जाए या पता नहीं क्या क्या कर ले ये तो उसकी सनक सबार हो जाती एक तरह से तो इसलिए आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है या करनी पड़ रही होगी लेकिन Contact में आने की इच्छा बिल्कुल भी इस तरीके की नहीं है कि आ ही जाए लेकिन इतना जरूर है Confusion है और वो Confusion इसलिए है क्योंकि आप कभी कहते हैं कि सादीर करेंगे कभी कहते हैं नहीं करेंगे या कभी कोई Promise करते हैं अभी उससे आप पूरी तरह से मना कर देते हैं उस promise को निभाने से, इसलिए ऐसे चीज़ें हो रही हैं, लेकिन contact में आप जरूर आ जाएंगे, ऐसी उमीद बहुत प्रवल है, लेकिन एक गलती यहाँ पर आपके partner भी कर रहे हैं, कहीं न कहीं move on करने की, किसी दूसरे व्यक् का हाथ थाम लेते हैं, फिर दूसरी तरह मुड़के नहीं देखते हैं, अब बात कर लेते हैं, मिथुन रासी का अगर आपका partner था, तो किस तरीके की feeling उसके मन में चल रही हैं, बहुत जादा गलत फेहमिया बनी हैं आप दोनों के बीच में, और गलत फेहमियों के कारण ही आप दोनों की स्तिती खराब हुई है, बरतमान में बहुत जादा आपके बारे में गलत ख्याल उनके मन में आ रहे हैं, लेकिन ये जो चीजें बनी हैं, वो third party की बज़े से बनी हैं, और किसी third party की problem यहाँ पे दिखाई पड़ती हैं, अब आपके पास में एक रास्ता तो यह है कि आप खुद से उनसे बात करें और उन्हें बापस लाएं, समझाएं, और दूसरा यह है कि उनकी बातें सुनें और उन्हें बरदास्त करें, क्योंकि वो बापस तो आना चाहते हैं और वापस आ भी जाएंगे, लेकिन problem यह है कि आपको उनकी बहुत सारी बकबास स सुननी पड़ेगी, जो सायद बाहियाद होगी, तो इसलिए यह चीजें कहीं न कहीं बनने वाली हैं, नो कॉन्टेक्ट में उनकी जो feelings हैं आपको लेकर के वो बहुत negative हो गई है, यह इस्तिती है, अब बात कर लेते हैं, करकरासी का अगर आपका partner था, तो उसके विचार आ गया है, क्योंकि आपने कुछ ऐसी बात बोल दी, जिससे वो hurt हो गया है, यहाँ पर बहुत अधिक संभावना है, कि आप लोगों का बहुत जल्दी पैचाफ हो जाएगा, बहुत जल्दी आप दोनों की बातचीत हो जाएगे, खास करके 5 मार्च के बाद में इस्तिती ऐसी आना चाता है, क्योंकि उसे तो बहुत समय से बस ये चाहिए था कि कैसे भी आपकी लाइब से निकल जाए, वो बार बार इस बात को दोहराता था, कि मुझे तुमारी लाइब से बस निकलना है, कैसे भी आप तुम से चुटकारा पाना है, और वही चीज उसने की, उसे मिल आपका बढ़ गया प्यार, जब आप उसे लात मारते थे, तब तो वो आपके पास ही वापस आता था बार बार, लेकिन आप प्यार कर रहे हैं, तो आप से दूर जा रहा है, और यही चीज है, कि आप सिंग रासी का पार्टनर है, तो वो बापस नहीं आना चाता, अब आपको decision लेना है, कि आप उस चीज से कैसे निकल पाएं, तो कि बहुत हो निकल चुका है, अब आपकी बारी है, आप अगर निकल पाएंगे तो ठीक है, नहीं तो, यहाँ पर इस्तिती यह है, कि आप वो प्यार और वो गयर अपना बरवाद कर रहे हैं, क्योंकि उसे कोई भी जरूरत नहीं, प्यार की आपकी emotions की, यह इस्तिती है, अब बात कर लेते हैं, अगर आपका partner कन्या रासी का था, तो उसकी feelings क्या है, अगर कन्या रासी का partner था, तो वो आपकी life में बापस आ सकता है, क्योंकि उसके मन में आपको लेकर बहुत emotions से बहुत feelings हैं, लेकिन family व बाते भी चल रहे हैं, इस बज़े से कुछ problem हो रही है, और आप उसे नहीं समझ पा रहे हैं, उसकी दुबिधा को, उसकी problem को आप बहुत ज़्यादा अलग ही नजर से देख रहे हैं, और आपकी बातचीत का तरीका बड़ा कठोर है, और इन चीजों से उसे लगता है कि आ आप से फिर तो हट जाना दूर जाना ही सही है, क्योंकि आप उसे support करने की जगा आप उसे criticize कर रहे हैं, ये problem है, आप उसके हात थामिये साथ चलिये, वो यही चाहता है कि किसी भी तरीके से वो जो उसकी family चाहती वो ना हो, लेकिन आप उसका साथ ना देते हुए, बलकि ऐ ऐसा एक मौका समझ रहे हैं ये, जहां आप भी यही चाहते थे, लेकिन अब उसके उपर पूरी तरह से वो डाल दिया है, इस तरीके की feeling उनके मन में हैं, कहीं न कहीं वो आपको लेकर किस तरीके की feeling सोच रहे हैं, लेकिन वो आपके पास बापस आएंगे, इसकी प्रबल स कम भीर हैं, वो बहुत परेशान हैं, प्रैक्टिकल होने के चक्कर में बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, क्योंकि किसी के साथ में उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया, जो आपके साथ में करती हैं, वो no contact में गए, उसकी बज़े है कि उन्हें कोई बहतर मिला है, इस से पीछा छोड़ा है, इस बज़े से क्योंकि उन्हें बहतर मिला है, दूसरी स्तिती है कि तुलावाले बदला बहुत खतरनाक लेते हैं, अब बदले की स्तिती यहाँ पर यह बन गई है, कि वो आपने जो उन्हें एक-दो साल से परेशान किया था, उस तरीके से आपको भ परेशान करना चाहते हैं, क्योंकि उनके इमोसंस अब कम हो गए हैं, और आपके इमोसंस बढ़ चुके हैं, और इन दिनों में आप भी बहुत जादा देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी स्तितियां चलने वाली हैं, अब बात कर लेते हैं, व्रिष्चिक रासी का अगर आपका पार्टनर था, तो उनकी स्तिति क्या है, अगर व्रिष्चिक का पार्टनर था, तो वो अपने किसी अच्छे व्यक्ति के साथ में, या जिसके भी साथ में गया है, अच्छा बुरा, उसके साथ में खुस है, या खुस रहने की कोसिस कर रहा है, तो आपके पास में आने के chances तो नहीं है, वो move on कर चुका है अब आप अगर उसे बार-बार contact करेंगे तो वो आपके खिलाब कुछ न कुछ कर देगा आपके खिलाब कारवाई कर देगा बहुत ज़्यादा इस तरी के इस्तिती बन सकती है लेकिन यहाँ पर एक इस्तिती और है यहाँ पर कुछ ब्रिश्चिक वाले Scorpio वाले Confuse भी है मतलब कम percentage में है 10-20% लोग ऐसे भी होंगे जो Confuse भी है और उनकी Confusion की स्तिती खास करके 3 मार्च से 15 मार्च के बीच में ज़्यादा बनेगी कि वो Confuse होकर के contact साधने की कोसिस कर रहे हैं या फिर आपकी उन यादों को जो आपके साथ में जो भी याद हैं थी उनको ताजा कर रहे हैं या उनसे उन यादों को बार-बार सोच रहे हैं आपको मिस कर रहे हैं आपकी feeling, आपकी अच्छे विचार, आपकी अच्छी आलते हैं, सोच रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो आपके पास वापस आना चाहते हैं, या वापस आ जाएंगे। लेकिन अच्छाईया आपकी याद करते हैं, इन दोनों में याद बहुत करेंगे, यह स्तिती है। अब बात कर लेते हैं, धनूरासी का अगर आपका partner था, तो क्या इस्तिती उनके बीच में रहेगी, आपके बीच में रहेगी और उनके मन में क्या विचार चलेंगे। no contact situation में धनूरासी का partner है, तो आपको लेकर के वो बहुत सोच रहा है, उसने बहुत प्रयास किया आपसे बात करने का, आपसे contact साधने का, लेकिन इस्तिती यह है कि अब पूरी तरह से बिगड़ चुकी हैं इस्तितियां, आपका ego अलग है, उनका सम्मान अलग है और इस बी ego इतना है कि उन्होंने एक दो बार sorry भी बोला लेकिन आपको समझ नहीं आया वो, और इसी बज़े से चीजें बिगड़ रहे हैं, आप देखेंगे कि 11, 12, 13 मार्च को कुछ ऐसी स्तितियां बनेगी जिससे वो फिर से आपसे प्रयास करेंगे बात करने का, लेकिन ऐसी स्ति आप इगो की वज़े से वो चीजें बिगार रहे हैं, अब वो एक या दो बार ही कहते हैं, आपको चार बार, हजार बार चाहिए sorry या बहुत ज़्यादा उस तरीके के आपको बिचार उनके सुनने हैं कि उन्हें बहुत ज़्यादा सरमिंदा हैं, वो सब कुछ नहीं बोल कुछ चीजें ऐसी बिगड़ गई हैं, कुछ प्रेम के धागे में इतनी गाठें पड़ गई हैं कि गाठों में जैसे ही उनका हाथ जाता है, जहां वो प्रॉब्लम्स जो आपने परिशान किया है, उस चीज को सोचते हैं तो उन्हें वो feelings नहीं आती हैं, जो पहले आती थ जाते हैं, आप से दूर भाग रहे हैं किसी और के इंतिजार में, क्योंकि अब उनका आपसे मन भर गया है, एक तरह से, इमोशन तो बचे हैं, लेकिन वो एक जो physical need है, वो कहीं न कहीं उनकी पूरी हो गई है आपसे, अब आप में इंटरस्ट नहीं रहा है, उस तरीकी की जी थोड़ी बन गई हैं, और इस बज़े से आपसे no contact में गए हैं, यहाँ पर third party problem है, इसी बज़े से no contact में गए हैं, जाया तर चांस हैं कि आप उन्हें जानते भी होंगे, जो third party है, उसे आप जानते भी होंगे कि वो कौन है, तो इस तरीके की इस्तिती बन रही है, अब गलत फैमिया बहुत बनी हैं, इस बज़े से ब्लॉक किया है, बापस आजाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आपकी उम्मीदें कुछ जादा होई हैं, ऐसा उसे लगता है, और वो आपके अंदर कुछ बदलाब चाहता है, कुछ बदलाब वो चाहता है, और वो अनी दिनों के बीच में आए, तो वो आपको सर्तें रखे, उन सर्तों को सही से सुनना, उन सर्तों से कहीं भी भ्रमित मत होना, उन सर्तों की वज़े से उसके बारे में कुछ गलत मत सोचना, क्योंकि हो सकता है, सर्तें सुनने में थोड़ी गलत हों, पर उसका intention कुछ भी ऐ जीब हो सकती है अलग हो सकती है लेकिन जो बाते होंगी वो गलत नहीं होंगी यह स्थिती है अब बात कर लेते हैं मीन रासी का पार्टनर था तो वो आपके पास बापस आएगा या नहीं वो बापस नहीं आना चाहता है क्योंकि उसे कोई और मिल चुका है लेकिन आपकी बा है या नहीं ये सवाल दूसरा है लेकिन इतना जरूर है कि वो आपको परिसान करना चाहता है आपसे बदला लेना चाहता है और वो जो व्यक्ति जिसके साथ मैं गया है उससे मिलवाना चाहता है आपको दिखाना चाहता है मुझे इस तरीके के विचार उनके आपके लिए हैं और वो कभी-कभी सोचता है कि यह जो चीजें मेरी पार्टनर ने मुझे दी है कास मैं दिखा पाता उसे कास मैं दिखा पाती कि देखो क्या-क्या दिया है उसने इस तरीके की feeling उनके मन में है आपको लेकर के लेकिन आपके पास बापस आएं रियूनियन करें वो इस्तिती कहीं नहीं है सिर्फ इस तरीकी की स्तिती है दोस्तों यह था आपके पार्टनर के मन का हाल उनके 1-15 मार्ज तक नो कॉंटेक्स सिचेशन में एक्स पार्टनर के विचार अगर आपको यह वीडियो पसंद आई इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन प्रेस कर लें दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार